Hello everyone, welcome to Vedas Academy. मेरा नाम है अजीत सिंह। आज हमारा लेक्चर फिफ्थ है, जिसमें हम देखेंगे physiography of india कि इंडिया की physiography कितने रीजन में डिवाइड है। तो इंडिया की जो physiography है वो सिक्स रीजन में डिवाइड है, सिक्स रीजन में डिवाइड है, ठीक है। कौन-कौन से रीजन में डिवाइड है कि प्लेन्स कहाँ पे हैं, प्लेन्स कहाँ पे हैं, ठीक है, माउंटेन्स कहाँ पे हैं, माउंटेन्स जो हैं वो कहाँ पे हैं, कोस्टल एरियाज़ कहाँ पे हैं, कोस्टल एरिया कहाँ पे हैं, ठीक है, आइलैंड्स कहाँ पे हैं। तो इस तरीके से physiography जो इंडिया की है उसको डिवाइड करा है, सिक्स पार्ट में डिवाइड करा है। तो चलिए वो देखते हैं। तो देख सकते हो आप यहाँ पे इंडिया जो है physiography is divided into six regions, जैसे मैंने आपको बताया अभी। तो फर्स्ट रीजन कौन सा है, किसमें डिवाइड करी है, northern and north eastern mountain में। सेकंड है नॉर्दर्न प्लेन, थर्ड है पेनिनसुलर प्लेट्यू, फोर्थ है Indian desert, coastal plains and last one is islands. Six regions में डिवाइड करा है इंडिया की physiography को, ठीक है। अब देखते हैं हम मैप की मदद से देखेंगे। तो अभी हम देखेंगे कि physiography जो इंडिया की है वो कौन से रीजन में और कौन सी स्टेट में उसको क्या कहा जाता है। जैसे कि ये Trans Himalayas है सबसे ऊपर, इसको ये कौन सी स्टेट में है, ये जे एंड के में है Trans Himalayas, ठीक है। उसके बाद ये Himalayas आ गए, ये यहाँ पे शिवालिक है, ठीक है, Less Himalayas यहाँ पे हैं। तो ये कहाँ पे है, ये हिमाचल में है एंड उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ गया सिक्किम, जे सिक्किम में जो Himalayas हैं, सिक्किम में, सिक्किम में ये Himalayas हैं। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में Himalayas हैं। तो उसके बाद देखेंगे हम नॉर्दर्न प्लेन्स, नॉर्दर्न प्लेन्स कहाँ पे हैं, यूपी में है, बिहार में है, ठीक है, और अदर भी, अदर स्टेट्स में भी है। तो उसके बाद नॉर्थ ईस्ट इंडिया में कौन-कौन सी स्टेट्स आती हैं, तो इसको हमने नॉर्थ ईस्ट इंडिया के नाम से इसको जाना जाता है इस रीजन को, ठीक है। उसके बाद Indian desert, Indian desert Rajasthan में है, राजस्थान के साथ साथ यहाँ पे कुछ पार्ट गुजरात का भी है जो डेजर्ट में है। तो उसके बाद डेक्कन प्लेटो, ये साउथ का पार्ट आ गया, वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, इस तरीके से जो क्या है फिजियो, physiography जो है इंडिया की, उसको रीजन्स में, रीजन्स में डिवाइड करा है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कि लिखा क्या है इधर, देखते हैं इसका नोट्स में देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है।
तो अभी हमारा ये टॉपिक है, ठीक है, यहाँ पे northern and north eastern mountains, Himalayan mountains यहाँ पे है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पे देखेंगे कि young and structural fold mountains stretch over the northern border of India. जो यंग फोल्ड माउंटेन है वो कौन सी है? Himalayas, हिमालय, Himalayas है, वो कहाँ पे है? हमारी नॉर्दर्न स्टेट में है, ठीक है, नॉर्दर्न एरिया में, नॉर्दर्न बॉर्डर ऑफ इंडिया में है। उसके बाद run in a west east direction from Indus to Brahmaputra, ठीक है, found by the tectonic collision of Indian plate with the Eurasian plate. तो ये जंग फोल्ड माउंटेन्स हैं, जो Himalayas, हिमालय है, जो हिमालय है वो पहले तो जंग फोल्ड है, ठीक है, जंग फोल्ड माउंटेन है, ठीक, जंग फोल्ड माउंटेन है, जंग फोल्ड माउंटेन है दूसरा। ये कैसे फॉर्म हुई है? ये फॉर्म हुई है टेक्टोनिक कोलिजन की वजह से, Indian plateau with the Eurasian, Eurasian plateau से ये टकराई है ये प्लेट, दोनों इंडियन प्लेटू और यूरेशियन प्लेटू ये आपस में कोलिजन हुई है, उसकी वजह से Himalayas फॉर्म हुई है और इनको हम बोलते हैं जंग फोल्ड माउंटेन्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि form an arc which cover a distance of twenty four hundred, twenty four hundred kilometre in a length with bearing width four hundred kilometre in Kashmir. तो Kashmir to one sixty, one sixty kilometre, one sixty kilometre to Arunachal Pradesh. तो यहाँ पे क्या है, एल्टीट्यूडनल मतलब कि हाइट वेरिएशन क्या है, ग्रेटर है ईस्टर्न पार्ट में, किससे कम है, ज़्यादा किससे है, वेस्टर्न पार्ट से, ठीक है। जो हाइट है हिमालय की माउंटेन रेंज की वो ईस्टर्न पार्ट में ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू वेस्टर्न में, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा the trans Himalayas. Trans Himalayas कहाँ पे है? हमारे जे एंड के में है, उसको हम Trans Himalayas कहते हैं, ठीक है। उसके बाद Himalayan ranges immediately to north, Himalayan ranges जो नॉर्थ में है, ठीक है, उसको किसके नॉर्थ में है, ग्रेट हिमालयन रेंज के, उसको हम Trans Himalayas बोलते हैं, ठीक है। Trans Himalaya बोलते हैं। Most of the part of this Himalayan lies in the Tibet and hence also called Tibetan Himalayas. तो हम क्या कहते हैं कि मोस्ट ऑफ the Himalayas कहाँ पे हैं, वो है तिब्बत में, तो इसलिए हम इसको तिब्बतियन Himalayas भी बोलते हैं। ज़ंस्कार, k2 जिसको हम गॉड अस्टिन भी बोलते हैं, Godwin Austen, Ladakh, Kailash, Karakoram range and the main range of the trans Himalaya system. तो क्या कौन कौन सी रेंज हैं जो Trans Himalayas में पाई जाती हैं? वो हैं ज़ंस्कार है, k2 है, लद्दाख है, कैलाश है, काराकोरम है। तो ये सारी रेंजेस कहाँ पे हैं? Trans Himalayas में। वो वो कहाँ पे हैं? जे एंड के में है, पी ओ के में भी है, मगर पी ओ के जो है जे एंड के का ही पार्ट है, इंडिया का ही पार्ट है। तो वो जे एंड के में कौन सी Himalayas है? Trans Himalayas है। I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। तो लॉन्गेस्ट ग्लेशियर कौन सा है? Longest glacier is Siachen in the Nubra valley. Siachen कौन सा है? सियाचिन क्या है? सियाचिन जो है लॉन्गेस्ट है, ठीक है, लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है, लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है। कहाँ पे है वो? नुब्रा वैली में, ठीक, नुब्रा वैली में सियाचिन जो है सबसे लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है। उसके बाद आ गया हमारा Biafo, Baltoro, Batura, Hispar और अदर ग्लेशियर्स। ये अदर ग्लेशियर इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर यही पूछा जाता है सियाचिन लॉन्गेस्ट और कहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद area is the area is largest snow field outside the polar region, ठीक है। उसके बाद आ गया हमारा point K two is the highest peak in India. तो इंडिया की कौन सी हाईएस्ट पीक है? k2, जिसको हम गाडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं। It lies in Karakoram range. तो k2 कहाँ पे है, कौन सी रेंज में है? काराकोरम रेंज में। ऐसे एग्जाम में पूछा जाता है कि k2 कौन सी रेंज में है, k2 कौन सी रेंज में है, तो वो है काराकोरम रेंज में है। k2 कहाँ पे पाई जाती है? काराकोरम रेंज में। तो उसके बाद हम देखते हैं कि कंचनजुंगा जो है वो कहाँ पे है। कंचनजुंगा जो है तो जो सिक्किम है हमारी, जो सिक्किम है वो क्या है? कंचनजुंगा में है, सॉरी जो सिक्किम स्टेट है वहाँ पे क्या है? Kanchenjunga is the second highest peak in India, ठीक है। उसके बाद it is also the highest Himalayan peak in India. तो अभी हम मैप पे देखेंगे कि मैप पे जो है Trans Himalayas, Trans Himalayas कहाँ है? ये जे एंड के का पार्ट है। और ट्रांस हिमालय में कौन कौन सी रेंजेस आती हैं? ये काराकोरम रेंज आ गई, ये लद्दाख रेंज आ गई, ये ज़ंस्कार आ गई, ये पीर पंचाल रेंज आ गई। ये शिवालिक रेंज कहाँ पे है? शिवालिक रेंज ये वो है वो ग्रेट Himalayas में है, ठीक है, ग्रेट Himalayas में है शिवालिक रेंज, ठीक है। ये सारी जे एंड के में आ गई काराकोरम रेंज। तो ट्रांस हिमालय के बाद है हमारा ग्रेटर हिमालय, उसको इनर Himalayas भी बोलते हैं और Himadari बोलते हैं। इसके तीन नाम है, ग्रेटर भी बोलते हैं, इनर भी बोलते हैं और Himadari बोलते हैं, ठीक है। ये मोस्ट कंटिन्यूस रेंज है consisting of lofted peaks average height six thousand metre है, ठीक है average height contain all prominent Himalayan peaks with core part of Himalayan is composed of granite तो यहाँ पे Himadari में Himadari में क्या पाया जाता है? कंपोज्ड ऑफ़ ग्रेनाइट ये क्वेश्चन ना कि ग्रेनाइट कौन सी माउंटेन में पाया जाता है? ये J K P S I sub inspector sub inspector sub inspector के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, कि ग्रेनाइट कौन से कौन से सेक्शन में यो Himalayas के कौन से सेक्शन में पाया जाता है, ग्रेटर में पाया जाता है या हिमा आउटर में या लेसर में Himalayas में? तो इसका आंसर था ग्रेटर Himalayas में पाया जाता है। ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, ये क्वेश्चन आया तो इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है, ग्रेनाइट कौन से Himalayas के पार्ट में है, ग्रेटर Himalayas या Himadari ये सेम ही है, आउटर में है या लेसर में है, ठीक है। उसके बाद हम आ गया ग्रेटर और इनर Himalayas, ठीक है, इसको ग्रेटर और इनर Himalayas भी बोलते हैं। तो यहाँ पे कौन सी जो माउंटेन है वो पाई जाती है एवरेस्ट, एवरेस्ट, ठीक है, इसको हम सागरमाथा भी बोलते हैं। इसकी हाइट है double eight four eight metre, अभी इसकी हाइट इंक्रीज हो गई है double eight five zero metre, ठीक है, अभी ये हाइट है इसकी, अपडेटेड हाइट है। तो कंचनजंगा, कंचनजंगा कहाँ पे है? सेकंड हाईएस्ट इंडिया की माउंटेन है, ये सिक्किम में है, ठीक है। ये हाइट वगैरह याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको कितनी पीक है इसकी, ये सिर्फ पता होना चाहिए कौन सी स्टेट में है और कौन सी इंडिया में है, ठीक है, और कौन से हाइट पे है, कौन से नंबर पे है ये। तो धौलागिरी आ गई, नेपाल में है ये। नागा पर्वत ये इंडिया में है। नंदा देवी ये इंडिया में है। नंदा देवी कहाँ पे है? अपना उत्तराखंड में है। There are few passes in this range like Shipki La, Baralacha in Himachal Pradesh. ये पासिस भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं Jkssb के रिस्पेक्ट में पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। ये पासिस आपको शिपकिला और बारालाचा कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है। बुर्जिल, बनिहाल एंड जोजिला, बुर्जिल, बनिहाल एंड जोजिला कहाँ पे? कश्मीर में है, ठीक है, कश्मीर में है। उसके बाद आ गया नीति, लेपुलेख, थंगला, ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। नीति, लिपुलेख एंड थंगला ये उत्तराखंड में है। ये आप दो तीन बार पढ़ोगे, रीड करोगे तो ये अल्टीमेटली आपको लर्न हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा आ गया जीपला नथुला, ये सिक्किम में है, ठीक है। ये हमारा Himadari का पार्ट यहाँ तक ख़त्म हुआ, ठीक है। ये Himadari का पार्ट था सारा। अभी आया हमारा लेसर Himalayas are Himachal, जो सेकंड पार्ट है Himalayas का। पहले था Trans Himalayas, उसके बाद था Himadari, और फिर सेकंड है लेसर Himalayas are Himachal, इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बाद Himadari के बाद कौन सी रेंज है हमारी? लेसर Himalayas are Himachal. तो इसका एल्टीट्यूड क्या है? 3700 से लेकर 4500 मीटर तक है, और इसकी एवरेज विड्थ जो है 50 किलोमीटर है। पीर पंजाल जो रेंज है वो लॉन्गेस्ट है, ठीक है, एंड द मोस्ट प्रोमिनेंट है, ठीक है। Dhauladhar and Mahabharat ranges are also prominent ones, important ranges हैं यहाँ की, ठीक है। ये कहाँ पे है? हिमाचल, लेसर Himalayas में। तो लेसर Himalayas क्या है? लेसर Himalayas में है वैली ऑफ कश्मीर है, and the Kangra and Kullu valley जो है हिमाचल में है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद हमारा आ गया outer Himalayas, last part of the Himalayas, ठीक है, उसको हम शिवालिक भी बोलते हैं, ठीक है। इसका एल्टीट्यूड क्या है? 900 टू 1100 किलोमीटर है, एंड इसकी विड्थ जो है 10 टू 50 किलोमीटर तक है। From the foothill lies between the lesser Himalayas and the plain. Longitudinal valleys lying between the Himachal and Shivalik, उनको हम क्या करते हैं? दून, जैसे देहरादून हो गया एग्जाम्पल, ठीक है, कोटली दून हो गया और पल्ली दून हो गया। तो आज हमने क्या देखा? आज हमने देखा Trans Himalayas, ठीक है, Trans Himalayas देखा। थोड़ा मैं इसको साइड कर दूं। आज हमने क्या देखा? पहले देखा हमने Trans Himalayas, ठीक है। Trans Himalayas कहाँ पे है? Trans Himalayas हमने देखा कि कहाँ पे है, वो है जे एंड के में, ठीक है। उसके बाद हमने देखा इसका पार्ट जो Himadari है, ठीक है, Himadari है, Himadari देखा। फिर उसके बाद हमने देखा कि Himadari के बाद क्या देखा हमने? लेसर हिमालय। लेसर हिमालय को हम क्या बोलते हैं और हिमाचल भी बोलते हैं। उसके बाद हमने देखा शिवालिक जो है आउटर हिमालय, ठीक है। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या देखेंगे? नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे ईस्टर्न जो है, ईस्टर्न हिल्स, ईस्टर्न हिल्स हैं जो हम वो देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। I hope आप सबको लेक्चर मेरा समझ में आया होगा। तो अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो कमेंट करना ज़रूर, और share the video and subscribe my channel. Thank you very much.